हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल biovedics में। और आज हम लाए हैं आपके लिए एक और बेहद ज़रूरी वीडियो जिसमें हम बात करेंगे डायबिटीज़ में चावल खाने के नुकसान के बारे में। जी हाँ, आज हम आपको बताने वाले हैं कि डायबिटीज़ के मरीजों को चावल क्यों नहीं खाने चाहिए और अगर चावल खाने हैं तो कौन से चावल खाएं। आज के वीडियो में हम आपको ये भी बताएंगे कि शुगर फ्री चावल होते हैं क्या, और साथ ही साथ आज ये भी जानेंगे कि डायबिटीज़ में ब्राउन राइस खाने के क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। तो आज दी जाने वाली जानकारी अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज़ हमें लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो। और मैं आपको बताऊं कि डायबिटीज़ में चावलों का सेवन बेहद हानिकारक होता है, क्योंकि ये माना जाता है कि चावल खाने से ब्लड शुगर लेवल बड़ी तेज़ी से बढ़ता है। लेकिन फिर भी अगर आप डायबिटीज़ में चावलों का सेवन करना चाहते हैं तो आप ब्राउन राइस खा सकते हैं। ये आपकी सेहत के लिए फ़ायदेमंद भी हैं और आपकी ब्लड शुगर लेवल को बढ़ाते भी नहीं। तो आज के वीडियो में हम आपको यही जानकारी देने वाले हैं कि व्हाइट राइस यानी सफ़ेद चावल डायबिटीज़ में कितना नुकसान करते हैं, कैसे नुकसान करते हैं, और साथ ही साथ आपको ये भी बताएंगे कि ब्राउन राइस आपके लिए कैसे फ़ायदेमंद है, इसके क्या-क्या पोषक तत्व हैं और आपको इसे कितनी मात्रा में खाना चाहिए। तो सबसे पहले समझते हैं कि सफ़ेद चावल जो है, व्हाइट राइस, ये आपके लिए क्यों नुकसानदायक है। तो मैं आपको बताऊं कि व्हाइट राइस में स्टार्च की मात्रा बेहद ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से ये हमारे शरीर में जाते ही तेज़ गति से ब्लड शुगर लेवल को बढ़ा सकता है। साथ ही साथ आप समझिए कि व्हाइट राइस की प्रोसेसिंग के दौरान लगभग 67% विटामिन बी थ्री, नब्बे प्रतिशत विटामिन बी सिक्स और लगभग 80% विटामिन बी वन और 60% मैग्नीज और साथ ही साथ कुछ खास फाइबर्स और न्यूट्रिएंट्स इससे बाहर निकल जाते हैं। यानी चावल के अधिकतम पोषक तत्व इससे बाहर निकल जाते हैं। वो एक अलग बात है कि इसका स्वाद बढ़ जाता है। इसीलिए डायबिटीज़ में आपको सफ़ेद चावलों के मुकाबले ब्राउन राइस पर ध्यान देना चाहिए और सीमित मात्रा में ही सही, जब भी आप चावल खाएं तो ब्राउन राइस खाएं। इससे आपको पोषक तत्व भी मिलेंगे और आपका ब्लड शुगर लेवल भी कंट्रोल में रहेगा। मैं आपको बताऊं कि डायबिटीज़ के मरीजों के लिए चावलों का सबसे बेहतर विकल्प है ब्राउन राइस, बशर्ते आप अच्छी क्वालिटी के ब्राउन राइस खाएं। आप समझिए कि ब्राउन राइस में ग्लाइसेमिक इंडेक्स कम होता है और इसमें स्टार्च की मात्रा भी कम होती है, तो कहीं ना कहीं ये डायबिटीज़ के मरीजों के लिए फ़ायदेमंद माना जाता है। साथ ही साथ आप समझिए कि ब्राउन राइस की सबसे बेहतर वैरायटी कौन सी है, तो इसमें आप बासमती ब्राउन राइस या फिर वाइल्ड ब्राउन राइस खाइए। इनका ग्लाइसेमिक इंडेक्स सबसे कम है, इसमें स्टार्च की मात्रा भी सबसे कम है, तो ये निश्चित रूप से आपके स्वास्थ्य के लिए अच्छा है।
एक बात का और ध्यान रखें कि अगर आपको डायबिटीज़ है तो ब्राउन राइस जब भी खाएं तो सीमित मात्रा में खाएं। ऐसा ना हो कि आप ज़्यादा मात्रा में ब्राउन राइस खाएं तो ये कहीं ना कहीं आपको नुकसान दे सकते हैं। फिर आप समझिए कि क्या ब्राउन राइस शुगर फ्री होते हैं, तो इसका जवाब है बिल्कुल नहीं। और आप समझिए कि कुछ लोग शुगर फ्री राइस कह करके इन ब्राउन राइस को सेल करते हैं, बेचते हैं, तो आप इनके चक्करों में बिल्कुल ना पड़ें। और आप ये भी समझ लीजिए कि शुगर फ्री राइस नाम की कोई चीज़ होती ही नहीं। अगर ब्राउन राइस आपको डायबिटीज़ में खाने को कहा जा रहा है तो इसका मतलब ये है कि ये ऐसे चावल होते हैं जिनमें पोषक मात्रा ज़्यादा है और कहीं ना कहीं ये सीधे तौर पे आपके शरीर में जा कर के आपकी ब्लड शुगर लेवल को तेज़ी से नहीं बढ़ाते। इन चावलों की खास बात यह है कि इनमें किसी भी तरह की पॉलिश नहीं होती और कहीं ना कहीं ये डायबिटीज़ के मरीजों के लिए सामान्य सफ़ेद चावलों की तुलना में कम नुकसानदेह होते हैं। तभी तो इन्हें आपको सीमित मात्रा में खाने को कहा जाता है। और इस बात को समझते हुए आप चावलों का सेवन करें, यानी ब्राउन राइस खाइए, सीमित मात्रा में खाइए और सफ़ेद चावल बिल्कुल मत खाइए। तो आज के लिए इतना ही और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। और आज दी गई जानकारी अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ हमें लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमें सब्सक्राइब भी करें। Thank you very much.